नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रामनवमी को लेकर 15 को आयोजित होगी प्रतियोगिता। रामनवमी को लेकर पूरे शहर में उल्लास है, समितियां तैयारी में जुट गई है। श्री महावीर मंडल रांची महानगर भी इस बार भव्य शोभा यात्रा निकालेगी। श्री महावीर मंडल रांची महानगर के अध्यक्ष कुणाल अजमानी ने बताया है कि राम जन्मोत्सव पर 15 अप्रैल को रात 10 बजे से संकट मोचन हनुमान मंदिर के पास ताशा और अखाड़ा प्रतियोगिता आयोजित होगी। इसमें प्रथम पुरस्कार के रूप में इक्कीस हजार, द्वितीय पुरस्कार ग्यारह हजार और तृतीय पुरस्कार के रूप में इक्यावन सौ रुपये के अलावा अन्य झांकियां को संतावना पुरस्कार दिया जाएगा। रामनवमी की पूर्व संध्या पर मंगलवार 16 अप्रैल को रात 9 बजे से झांकी प्रतियोगिता, सम्मान समारोह एवं भजन संध्या का आयोजन भी किया जाएगा। श्री राम जन्मोत्सव के दिन 17 अप्रैल को दोपहर दो बजे से जीवंत झांकी निकलेगी। देश के सुप्रसिद्ध भजन गायक अनिल शर्मा जुलूस में भजन की प्रस्तुति देंगे। बीजेपी के संकल्प पत्र पर जेएमएम ने पूछा सवाल, महंगाई, बेरोजगारी और किसान का जिक्र क्यों नहीं। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने भाजपा के संकल्प पत्र पर कड़ा प्रहार किया है। महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने सवाल उठाया है कि महंगाई, बेरोजगारी और किसान भाजपा के संकल्प पत्र में कहाँ है। किसान, पेट्रोल, डीजल और एलपीजी की भी चर्चा नहीं है। सुप्रियो ने पूछा है कि भाजपा को बताना चाहिए कि 400 का सिलेंडर 1400 तक कैसे पहुंच गया। गरीबी हटाने की बात करने वाले पीएम मोदी ने यह नहीं बताया कि देश में 80 करोड़ गरीबों को मुफ्त में अनाज क्यों नहीं दिया जा रहा है। तेल, चावल, गेहूं, सरसों तेल, दाल, प्याज का जिक्र नहीं है। उद्योगपतियों को लूट की छूट है। सारा संसाधन चुनिंदा कारपोरेट घरानों के लिए है। झामुमो ने भाजपा पर आरोप लगाया है कि राष्ट्रपति के हाथ बंधे हैं। मणिपुर जैसी घटना के बाद जनजातीय गौरव की बात करना आदिवासियों का अपमान है। देश में पहले से सभी धर्मों के लिए कानून बना हुआ है, चाहे वह हिंदू मैरिज एक्ट हो या फिर मुस्लिम पर्सनल लॉ, अलग से किसी के लिए कानून लाने की जरूरत नहीं है। Jharkhand में पशुओं के लिए जल्द शुरू होगी एम्बुलेंस सेवा। जख्मी व बीमार पशुओं को पशु अस्पताल तक ले जाना लोगों के लिए चुनौती का काम होता है, लेकिन अब यह काम आसान होने वाला है। दरअसल जिले में अब पशुओं के लिए भी एम्बुलेंस सेवा शुरू होने जा रही है। इसे लेकर Jharkhand state implementing agency for cattle and buffalo development Ranchi और EMRI green health services के बीच समझौता हुआ है। इसके तहत पूरे राज्य में 236 पशु एम्बुलेंस चलाए जाएंगे। धनबाद को 9 एम्बुलेंस दिए जा रहे हैं। जिस तरह आम मरीजों के लिए 108 टोल फ्री नंबर पर एम्बुलेंस उपलब्ध होता है, ठीक उसी तरह सरकार इसके लिए भी टोल फ्री नंबर जारी करेगी।
इस नंबर पर कॉल करते ही एंबुलेंस मिल जाएगी। बता दें, जिला पशुपालन पदाधिकारी डॉक्टर आलोक सिन्हा ने बताया है कि विभाग में इसके लिए तैयारी शुरू हो गई है। Jharkhand में फिलहाल आम मरीजों को एंबुलेंस की सेवा EMRI green health services के माध्यम से प्रदान की जाती है। अब पशु एंबुलेंस सेवा की जिम्मेदारी भी इसी एजेंसी को मिली है। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन के सिर पर लगी चोट। महागठबंधन के नेताओं के साथ मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन की बैठक के बाद उनकी सुरक्षा में उस वक्त सेंध लग गया जब सीएम आदित्यपुर के नोवांता होटल में बेसमेंट में आयोजित बैठक के बाद हॉल से बाहर निकल रहे थे। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन जैसे ही गेट से बाहर निकले, उनके सिर पर फूल से सजा तोरण द्वार मुख्यमंत्री के सिर पर गिर गया। इस घटना में मुख्यमंत्री को हल्की चोट लगी है। जानकारी के अनुसार जब मुख्यमंत्री बैठक के उपरांत बाहर निकल रहे थे तो उनके काफिले में शामिल सुरक्षाकर्मी उन्हें घेरे में लेकर बाहर निकाल रहे थे। इसी क्रम में किसी ने गेट को अंदर की तरफ बाहर खोल दिया। इस वजह से उनके सिर पर गेट गिर गया। इस घटना में सीएम के सिर पर चोट लग गई है। रामनवमी को लेकर रांची में 16 से 18 अप्रैल तक बदली ट्रैफिक व्यवस्था। रामनवमी को लेकर रांची की ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव किया गया है। इसे लेकर रांची ट्रैफिक एसपी ने सूचना जारी कर दी है, जिसमें 16 अप्रैल को रामनवमी को लेकर अखाड़ों से संध्या में झांकी निकलने, 17 अप्रैल को रामनवमी की मुख्य शोभा यात्रा जुलूस और 18 अप्रैल को चैती दुर्गा पूजा का विसर्जन कार्यक्रम भी निर्धारित है। इसे लेकर ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव किया गया है। मंगलवार को शाम चार बजे से 17 अप्रैल की सुबह छह बजे तक शहरी क्षेत्र में भारी वाहनों का प्रवेश निषेध रहेगा। सभी प्रकार के भारी मालवाहक वाहन रिंग रोड होकर अपने गंतव्य तक परिचालित होगी। वहीं किशोरी यादव चौक से अपर बाजार महावीर मंदिर चौक, शहीद चौक के तरफ से अपर बाजार महावीर मंदिर चौक एवं सुभाष चौक से अपर बाजार महावीर मंदिर चौक की तरफ सामान्य परिचालन वर्जित रहेगा। रांची के आड्रे हाउस में नाटक राज रक्त का मंचन। रांची के आड्रे हाउस में नाटक राज रक्त का मंचन किया गया। नाटक संस्था मैट्रिक संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार एवं कला संस्कृति विभाग Jharkhand सरकार ने कार्यक्रम का आयोजन किया था। इस तीन दिवसीय नाटक महोत्सव का समापन नाटक राज रक्त के मंच से किया गया। नाटक राज रक्त एक पॉलिटिकल ड्रामा है, जिसमें यह दिखाया गया है कि राज्य के कई उच्च पद के लोग एक साथ मिलकर राजा को गद्दी से हटाना चाहते हैं, पर उन्हें कोई रास्ता नजर नहीं आता। कहानी में एक मोड़ ऐसा आता है जहां राजा अपनी प्रजा की भलाई के कुछ ठोस कदम उठाते हैं, जिसका राज्य के कई पदाधिकारी लोग साथ नहीं देते और खिलाफ खड़े उठते हैं।
आज से साफ रहेगा मौसम। रांची समेत पूरे राज्य में अगले पाँच दिन तक मौसम साफ और शुष्क रहने के आसार हैं। इसी बीच राज्य के तापमान में तीन से चार डिग्री तक का उछाल आएगा। सूबे के कई जिलों का अधिकतम तापमान बयालीस डिग्री तक जाने की आशंका है। ऐसे में अगले हफ्ते गर्मी से लोग परेशान हो सकते हैं। बता दें, रविवार को रांची समेत राज्य के दक्षिणी भाग में दोपहर बाद बादल छाए रहे। वहीं कहीं कहीं छिटपुट भी बारिश हुई है। बादल छाने से रांची का अधिकतम तापमान एक डिग्री नीचे आ गया। अधिकतम चौंतीस पॉइंट छः डिग्री व न्यूनतम बाईस पॉइंट पाँच डिग्री तक रहा। वहीं रांची में अगले चार दिन तक अधिकतम तापमान अड़तीस डिग्री व न्यूनतम चौबीस डिग्री रह सकता है, जबकि राज्य में सर्वाधिक तापमान सरायकेला का इकतालीस पॉइंट तीन डिग्री दर्ज किया गया है। संविधान बचाओ भाजपा भगाओ के नारे के साथ जेएमएम ने दिया एक दिवसीय धरना। झामुमो कार्यकर्ताओं ने जिला अध्यक्ष श्याम यादव के नेतृत्व में पाकुड़ के धनुष पूजा स्थित झामुमो कार्यालय के समीप केंद्र सरकार और भाजपा के संविधान विरोधी नीति के खिलाफ एक दिवसीय धरना दिया। बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती के अवसर पर एक दिवसीय धरना कार्यक्रम आयोजित किया गया था। धरना में उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए जिला अध्यक्ष श्याम यादव ने कहा है कि आज देश गलत हाथों में है। बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने हमेशा से आदिवासी, दलितों, पिछड़ों के साथ साथ सबों के अधिकार की लड़ाई लड़ी और संविधान का निर्माण किया। पूरे देश 2014 से पहले संविधान के अनुसार चलता था, लेकिन जब से केंद्र में भाजपा की सरकार बनी है तब से देश के संविधान के साथ खिलवाड़ हो रहा है। पलामू के गाँव में लगे भाजपा प्रत्याशी के बहिष्कार के पोस्टर। पलामू लोकसभा क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी विष्णु दयाल राम के विरोध में अब लोग खुलकर सामने आने लगे हैं। कई गाँव में तो प्रत्याशी बहिष्कार के संबंध में बैनर और पोस्टर भी टांग गए हैं। पोस्टर पर भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद, अमित शाह जिंदाबाद, लेकिन भाजपा प्रत्याशी विष्णु दयाल राम मुर्दाबाद के नारे अंकित हैं। पोस्टर पर मोदी तुमसे बैर नहीं, बाहरी बीडी राम की खैर नहीं, बाहरी सांसद प्रत्याशी नहीं चलेगा, पलामू का प्रत्याशी घोषित करो, फर्जी जाति प्रमाण पत्र बनाकर 12% अनुसूचित जाति के हक मारने वाला प्रत्याशी Jharkhand को नहीं चाहिए आदि लिखे हुए हैं। वहीं पोस्ट पर अंत में निवेदक आम जनता पलामू लोकसभा क्षेत्र लिखा हुआ है। वहीं चैनपुर और पाटन में भी सांसद का विरोध हाल के दिनों में हुआ है। इस मामले में सांसद के प्रवक्ता सोमेश कुमार से पूछा गया तो उन्होंने इस पर कुछ बोलने से इनकार कर दिया है। बोकारो में पीठ छिदवा कर दिखाई आस्था। Jharkhand के बोकारो जिले के कसमार प्रखंड के प्राचीन सिंहपुर शिवालय में आयोजित भगता पर्व के दौरान रविवार को भक्तियाओं ने अपने भगवान शिव व बुढ़ा बाबा को प्रसन्न करने के लिए कई तरह के कठोर व हैरतअंगेज रस्मों को निभाया। इसके तहत भगता झूला का आयोजन भी हुआ, जिसमें करीब दो दर्जन भक्तियाओं ने अपनी पीठ को लोहे की चूह से छिदवा कर उसके सहारे करीब तीस फुट की ऊंचाई पर झूले। इससे पहले शिवालय परिसर में दर्जनों भक्तियाओं ने फूलखुंडी की रस्म भी निभाई है, जिसमें भक्तिया ब्रह्म मुहूर्त में आग के दहकते अंगारों पर चले, जबकि सुबह साढ़े आठ बजे से दोपहर करीब ग्यारह बजे तक भक्तियाओं ने भगता झूलन में हिस्सा लिया।
देवघर में साइबर क्रिमिनल को बचाने के लिए मुंबई पुलिस पर हमला। Jharkhand के देवघर जिले के करौ थाना क्षेत्र के जग्गाडीह गांव में साइबर अपराधी को पकड़ने गई मुंबई व करौ की पुलिस टीम पर आरोपियों व परिजनों ने अचानक हमला कर दिया। इस दौरान आरोपी पुलिस पकड़ से भाग निकला। घटना में करौ पुलिस के एक जवान व मुंबई पुलिस के एक जवान को चोटें आई हैं। करौ थाना के वाहन को भी आरोपियों ने क्षतिग्रस्त कर दिया है। इसके अलावा मुंबई के संतरा क्रूज थाना के पुलिस ने जिस निजी वाहन को लाया था उसे भी क्षतिग्रस्त कर दिया है। एसडीपीओ सुमित कुमार लाकड़ा ने कहा है कि साइबर अपराधी को पकड़ने महाराष्ट्र की पुलिस पहुंची थी। जमशेदपुर में दिन दहाड़े ड्राइवर की गोली मारकर हत्या। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले के उलीडीह थाना क्षेत्र में रविवार को फिर गोलियों की बौछार हो गई है। उलीडीह थाना अंतर्गत एनएच स्थित वसुंधरा एस्टेट के पास बाइक पर सवार तीन बदमाशों ने बारीडीह मोहरदा निवासी सन्नी कुमार यादव को छह गोली मारी है। इससे घटनास्थल पर ही सन्नी कुमार यादव की मौत हो गई। बदमाशों ने उसके सिर में भी गोली मारी है। वारदात को अंजाम देने के बाद हमलावर बालीगुमा की ओर फरार हो गए। हमलावर मानगो पोस्ट ऑफिस रोड निवासी प्रवीण सिंह व उसके दो साथी बताए जाते हैं। लोहरदगा में महिला मजदूर की हत्या। Jharkhand के लोहरदगा जिले के सेन्हा थाना क्षेत्र के कुंदगड़ी भेसलेटा टांड स्थित गन्ने के खेत में मजदूरी कर रही महिला की धारदार हथियार से हत्या कर दी गई है। स्वर्गीय बिमल मांझी की 50 वर्षीय पत्नी कलावती देवी की गांव के ही तीन युवकों ने पुरानी रंजिश में गला रेत दी और भाग निकले। खबर मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और गन्ने के खेत में काम कर रहे अन्य मजदूरों से पूरी मामले की जानकारी लेकर जांच में जुटी है। पुलिस ने बताया कि आरोपी चिन्हित कर लिए गए हैं। गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। बताया जाता है कि आरोपियों ने पीछे से आकर उस पर वार कर दिया, उसके बाद महिला की गला रेत दी। इस दौरान खेत में महिला के साथ कई और मजदूर भी काम कर रहे थे। गीता कोड़ा पर हमले से बाबूलाल नाराज। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने सरायकेला खरसावां जिले के गम्हरिया में गीता कोड़ा और उनके समर्थकों पर हुए हमले पर नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने इसे Jharkhand मुक्ति मोर्चा की गुंडागर्दी करार दिया है। साथ ही बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य की पुलिस ऐसे उपद्रवियों को रोकने में विफल रही है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि वह चुनाव आयोग से अपील करेंगे कि Jharkhand में सत्तारूढ़ झामुमो से इस आपराधिक कृत्य का संज्ञान ले और तुरंत कार्रवाई करे। साथ ही आम लोगों से अपील की है कि वे शांति और संयम रखें, लोकतंत्र के इस उत्सव को शांतिपूर्वक संपन्न कराने में अपनी भूमिका निभाएं। बोकारो में बियाडा की इस्पात कंपनी में लगी आग। Jharkhand के बोकारो जिले के बोकारो औद्योगिक क्षेत्र बियाडा के फेज थ्री में संचालित इस इस्पात प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में रविवार की सुबह पाँच बजे अचानक आग लग गई है। आग तेजी से फैलने लगी। जब तक कोई समझ पाता आग की चपेट में फैक्ट्री आ चुकी थी। अगलगी की घटना में लगभग डेढ़ करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। आनन फानन में अग्निशमन दस्ते को फोन किया गया। दमकल के दो बड़े वाहन अगलगी वाले स्थल पर पहुंचे। दो घंटे की कड़ी मकसद के बाद आग पर काबू पाया जा सका है।
दो साल पहले भी कंपनी में आग लगी हुई थी। खबर मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और जानकारी लेकर जांच में जुटी है। सरायकेला के गम्हरिया में बीजेपी जेएमएम कार्यकर्ताओं में झड़प। Jharkhand में लोकसभा चुनाव 2024 से पहले ही सरायकेला खरसावां जिले में राजनीतिक सरगर्मी बढ़ने लगी है। बता दें, जिले में गम्हरिया के मोहनपुर में प्रचार के दौरान भारतीय जनता पार्टी और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं के बीच रविवार को झड़प हो गई। भीड़ में मौजूद कुछ लोग हरवे हथियार से लैस दिख रहे हैं। भाजपा प्रत्याशी गीता कोड़ा गम्हरिया प्रखंड का दौरा करने के लिए रविवार को रापचा पंचायत के मोहनपुर पहुंची थी। इसी दौरान झामुमो कार्यकर्ताओं के साथ भाजपा कार्यकर्ताओं की झड़प हो गई है। इस दौरान दोनों पक्षों के बीच राज्य सरकार व केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी हुई है। बताया जा रहा है कि हरवे हथियार से लैस झामुमो समर्थकों ने गीता कोड़ा का विरोध शुरू कर दिया। भाजपा समर्थकों ने भी उनका प्रतिकार किया है। गुमला में चार लोग हथियार के साथ गिरफ्तार। गुमला पुलिस ने शनिवार देर रात शहर के पटेल चौक के समीप चार आरोपियों को हथियार के साथ गिरफ्तार किया है। पुलिस की माने तो वह किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में थे। उनके पास से तीन देसी कट्टा और बारह गोली भी बरामद किया गया। पुलिस अधीक्षक शंभू कुमार ने ये बातें रविवार को प्रेस वार्ता में कही है। उन्होंने बताया है कि चारों का पूर्व में आपराधिक इतिहास रहा है। गिरफ्तार आरोपियों में घाघरा प्रखंड के चपका निवासी मुन्ना साहू, सूरज कुमार सिंह, शुभम कुमार और बबलू साहू शामिल हैं। इनके पास से तीन देसी कट्टा और बारह गोली भी बरामद किए गए हैं। धन्यवाद।